So hello everyone, welcome back to SSC crackers. तो गाइज आज हम लोग अपने ज्योमेट्री के SSC CGL 2018 का लास्ट पार्ट करने वाले हैं। तो CGL 19 के हमने चार पार्ट किए जिसमें टोटल 72 क्वेश्चन थे। CGL 18 के हमने चार पार्ट किए हैं जिसमें अराउंड टोटल 76 टू 78 क्वेश्चन है। तो सोच लीजिए यहाँ से आपने लगभग सिर्फ CGL से 150 क्वेश्चंस कर लिए हैं और सिर्फ सोचिए दो साल में CGL में 150 क्वेश्चन आ रहा है, डेली का चार क्वेश्चन था, ठीक है, हर शिफ्ट में चार क्वेश्चन CGL में था। और CHSL में भी हम लोग लगभग यही 50 से 60 क्वेश्चन इसमें भी करेंगे, तो 200 क्वेश्चन तो लगभग हम लोग यहीं कर ले रहे हैं, ठीक है। तो आप इनको अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और ये मेरा प्रॉमिस है कि एग्जाम में आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। अगर इन सबको आप अच्छे से रिवाइज कर लेते हैं, खुद से कर लेते हैं, तो इसके बाद आपका एक क्वेश्चन नहीं रुकने जा रहा है, ठीक है ना। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज भी क्वेश्चंस आपके इजी इजी मिलेंगे और I hope कल आप लोगों को अच्छा लगा रहा होगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन ये है कि एक ट्रायंगल एबीसी है, नहीं नहीं ये रिपीटेड नहीं है, ये नया पैटर्न है आपका, लेकिन ये भी आपका बहुत ईजी है, ठीक है। कल हम लोग जिस पैटर्न पे किए थे सेम वही पैटर्न है आपका। एक एबीसी आपका जिसमें आपका पॉइंट पी जो है वो बीसी पे है, such that BP is to PC आपका वन इज टू टू है, क्यू जो है वो बीपी का मिड पॉइंट है, तो आपको ए बी क्यू और ट्रायंगल ए बी सी का एरिया का रेशियो क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए। जैसे हम लोग कल कर रहे थे ना, बिल्कुल वैसे ही कर लेना इसको। देखिए एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्या होता है, मान लीजिए कि ये आपका ट्रायंगल है, ठीक है, और ये आपका ट्रायंगल है, दोनों में क्या है, दोनों में इसका हाइट सेम है, तो आपका एरिया क्या होता है, एरिया आपका यही होता है ना कि one by two into height into base. तो अगर दोनों का हाइट सेम है तो एरिया किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, हाइट तो दोनों का सेम हो गया, यानी कि आपका एरिया सिर्फ बेस पे डिपेंड करेगा, क्योंकि हाइट इधर सेम हो गया, वन बाई टू कॉन्स्टेंट है, इसलिए हमको जितना इसका जिसका बेस बढ़ेगा उसका एरिया बढ़ जाएगा, जिसका बेस छोटा होगा उसका एरिया छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो यही कॉन्सेप्ट इसमें भी लगा देना है। आपका ट्रायंगल दे रखा है एबीसी, ठीक है, एबीसी हमारा ट्रायंगल है, इसमें बी पी पॉइंट है कोई, नहीं नहीं पी पॉइंट सिंपली मान लेते हैं, ये पी पॉइंट है, तो ये इसको वन इज टू टू में बांट रहा है, ठीक। इसके बाद आपका बोला है कि Q is the mid point of BP, यानी कि ये हो गया Q point. तो बोला है कि आपका ए बी क्यू और ए बी सी के एरिया का रेशियो क्या होगा। चलिए तो हम लोग ट्रायंगल बना लेते हैं। ये हो गया हमारा ट्रायंगल ए बी क्यू, ठीक है, ये वाला एरिया। तो आप एक बात बताइए, अगर ये मिड पॉइंट है तो इसका कितना हो जाएगा, ये हाफ। तो हम लोग क्या पढ़े थे कि जो जो इसका बेस होगा, क्योंकि इसका हाइट तो दोनों ट्रायंगल का सेम ही होने जा रहा है ना, या चाहे वो ए बी क्यू हो चाहे वो ए बी सी हो, दोनों का हाइट तो सेम हो गया, तो बस जो बेस का रेशियो हो जाएगा वही दोनों के एरिया का रेशियो हो जाएगा। तो इसका बेस कितना, हाफ, divided by total ABC का बेस कितना, वन प्लस टू यानी कि थ्री, तो इसलिए ये कितना हो जाएगा आपका वन इस टू सिक्स, यानी कि हमारा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा ये तो, क्योंकि ऐसा तो हम लोग कल भी किए थे, मतलब कि सेम नहीं था लेकिन इसी कॉन्सेप्ट पे था वो। और इस कॉन्सेप्ट पे भी आपका बहुत सारा क्वेश्चन आने, जैसे कि यही आपका आ गया ट्रायंगल एबीसी में पी मिड पॉइंट है बीसी का, सॉरी पी पॉइंट है बीसी पे such that BP is to PC आपका टू इज टू थ्री है, क्यू आपका मिड पॉइंट है बीपी का, तो आपको ट्रायंगल ए बी क्यू और ट्रायंगल ए बी सी के एरिया का रेशियो क्या होगा आपको बताना है। फिर से बहुत आसान क्वेश्चन, इसको जल्दी से सॉल्व कर लीजिए। हो गया होगा अभी तक। देखिए हम लोग, तो ये हो गया हमारा ट्रायंगल ए बी सी, इसमें पी पॉइंट है कहीं पे, ये बी है, ये सी है, ये पी है, ये ए है, B P is to P C आपका टू इज टू थ्री दे रखा है, क्यू इसका मिड पॉइंट हो गया, चलिए ये इसका क्यू मिड पॉइंट हो गया। तो मिड पॉइंट होने का मतलब क्या, अगर ये टू है तो ये वन हो गया, ये भी वन हो गया, इसके एरिया का रेशियो बताना है ए बी क्यू, यानी कि ये वाला, तो इसका कि-, बेस कितना है वन, और ए बी सी का बेस कितना हमारा टू प्लस थ्री यानी कि फाइव, तो हमारा ये कितना हो गया, दोनों एरिया का रेशियो हो गया वन इज टू फाइव, यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया ना ये कैसे हुआ? जल्दी तो नहीं लग रहा है ना, ज़्यादा फास्ट नहीं लग रहा होगा ये, क्योंकि ये इजी कॉन्सेप्ट है तो इसलिए इसको जल्दी जल्दी करते चलते हैं हम लोग। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक क्वेश्चन है आपका, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है, मतलब कि कुछ ज़्यादा खास है नहीं इसमें। एक ट्रायंगल ए बी सी है जिसका सेंटर ओ है, A B is the diameter and C D is the chord such that A B C D is a trapezium, angle B A C is equal to twenty eight, then angle C A D का वैल्यू क्या होगा आपको बताना है। जिन्होंने भी कल क्लास अटेंड किया था उन, उनका अभी तक हो गया होगा। ठीक है, हो गया ना, आपका आंसर हो जाएगा थर्टी फोर डिग्री। कैसे, देखिए ये हो गया आपका ट्रेपेजियम ए बी सी डी। तो ट्रेपेजियम का मैंने आपको बताया था कि ये साइड और ये साइड दोनों इक्वल होता है और ये दोनों आपका पैरेलल हो जाता है। तो इसमें आपका ये क्या दे रखा है, A B C D, angle B A C आपका ट्वेंटी एट है, ये ट्वेंटी एट डिग्री है। हमसे पूछा क्या है, एंगल सी ए डी क्या होगा। तो मैंने क्या आपको बताया था कि जब भी इन दोनों का आपका रेश-, ये रिलेशन जाता है, सिंपली आप करते हैं ninety minus angle into two, twenty eight into two आपका कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स डिग्री, यानी कि आपका हो जाएगा thirty four degree, option B correct हो जाएगा। और जिन्होंने कल नहीं अटेंड किया था वो लोग देख लें, अगर ये ट्रेपेजियम है आपका, ये दोनों साइड इक्वल आ रहा है और ये दोनों पैरेलल ही है, इसका मतलब क्या है, ये एंगल और ये एंगल ये दोनों बराबर हो जाएगा, फिर एंगल सी और एंगल डी बराबर हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए आप, तो इसमें आपका ये जो है डायमीटर जब सरकमफ्रेंस में मिलता है तो ये 90 डिग्री बनाता है, ठीक है। और आपका दे रखा है कि बी ए सी 28 डिग्री है, अगर बी ए सी आपका 28 है, ये आपका कितना है 90 है, तो ये वाला एंगल आपका कितना बचेगा 90 माइनस 28, यानी कि आपका ये हो जाएगा 62 डिग्री। अगर यहाँ पे आपको 62 डिग्री बनाना है, यहाँ पे आपका 28 डिग्री दे रखा है, यानी कि ये वाला एंगल आपका कितना हो जाएगा 34 डिग्री, ठीक है, समझ में आया ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो अगला क्वेश्चन आपको दे रखा है कि triangle A B C is similar to triangle R Q P, ठीक है। उसके बाद आपका दे रखा है कि triangle P Q R is to triangle A B C आपका दे रखा है नाइन बाई फोर, तो बी सी का लेंथ क्या होगा आपको बताना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, कल भी हम लोग ऐसा बहुत सारा किए थे, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। चलिए हो गया होगा अभी तक। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका आर क्यू पी है, ठीक है, और यहाँ पे ए बी सी है, और यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे आपका क्या दे रखा है P Q R is to A B C है, तो इसमें आप गच्चा नहीं खाएंगे, ये उल्टा है और ये उल्टा है, ये दोनों रिवर्स में जा रहा है आपका। तो A B C divided by R Q P is equal to आपका कितना हो जाएगा, ए बी सी के लिए आपका रेशियो 4 है, ठीक है, तो इसका रूट करेंगे तो 2, और आर क्यू पी के लिए आपका 9 है, तो ये हो जाएगा आपका 3। इसके बाद आपको बी सी का लेंथ बताना है, यानी कि बी सी के अकॉर्डिंग आपका क्या है क्यू पी, तो क्यू पी आपका कितना दे रखा है 10, तो 3 का वैल्यू अगर 10 है तो 2 का वैल्यू आपका हो जाएगा ten by three into two, that is equal to twenty by three, आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऐसा क्वेश्चन हम लोग कल बहुत सारा किए थे, इसलिए उतना ज़्यादा डिस्कस करना नहीं आपको। अगला क्वेश्चन आपका कि in triangle ABC side A B is equal to 16 centimetre, A C 63 है, बी सी 65 है। तो आपका दे रखा है कि पॉइंट ए से एक straight line A M draw किए हैं जो कि बी सी के मिड पॉइंट एम पे मिल रहा है, ठीक है। तो आपको बताना है कि ए एम का लेंथ क्या होगा। जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। देखिए पहली बात कि जब से टीसीएस आया ना तब से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड फॉर्म में आ रहा है, तो आपको देखते ही लगना चाहिए कि अगर दो बड़ा नंबर दे रखा है और बीच में एक छोटा सा नंबर घुसा दिया, यानी कि ये कहीं ना कहीं ट्रिपलेट फॉर्म में जा रहा होगा। और ट्रिपलेट फॉर्म चेक करने के लिए मैंने आपको बताया था कि आप सिंपली यूनिट डिजिट चेक कर लीजिए, क्योंकि एग्जामिनर उतना ज़्यादा पागल नहीं करेगा आपको। 6 का स्क्वायर आपका हो जाता है 6, 3 का 9, यानी कि आपका कितना हो गया 15, यानी कि 5 यूनिट डिजिट, 5 का यहाँ पे देखें तो 5, यानी कि ये हमारा वेरीफाई कर रहा है, हमारा ट्रिपलेट फॉर्म कर रहा है, ठीक है। तो बस हम लोग बना देते हैं राइट एंगल ट्रायंगल।
ये हमारा हो गया राइट एंगल ट्रायंगल। इसमें हमको दे रखा है क्या, बी सी सिक्सटी फाइव है, यानी कि जो सबसे बड़ा होता है वही आपका हाइपोटेन्यूज होता है। यहाँ पे आप ए ले लीजिए। तो इसके बाद आपका ए बी दे रखा है सोलह, ए सी दे रखा है आपका सिक्सटी थ्री और बी सी दे रखा है सिक्सटी फाइव, ठीक है। इसके बाद हमको क्या दे रखा है कि ए से आप ए एम ड्रॉ किए हैं जो कि बी सी के मिड पॉइंट पे जाके मिला, यानी कि ये दोनों आपका बराबर काट रहा है और ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल है। तो आपको ए एम का लेंथ क्या होगा आप बताना है। देखिए आप एक बात बताइए, जब भी राइट एंगल ट्रायंगल में आप एक सर्कल ड्रॉ करते हैं तो वो तीनों वर्टेक्स से टच करते हुए जाता है और यही आपका जो हाइपोटेन्यूज होता है उसका सेंटर जो होता है वो सर्कल का भी सेंटर हो जाता है, इसका मिड पॉइंट, ठीक है। तो आप देखिए मिड पॉइंट से ये भी आपका क्या है, ये इसका रेडियस है, ये भी इसका रेडियस है और ये भी इसका रेडियस है, यानी कि सी एम जो है ये हो जाएगा बी एम के बराबर और यही हो जाएगा किसके बराबर, ए एम के बराबर। इतना कुछ ध्यान नहीं देना है, बस आप देख ले, देख लेंगे कि ये भी रेडियस, ये भी रेडियस, ये भी रेडियस और ये इसका अगर मिड पॉइंट है तो आपका एम क्या हो जाएगा, एम इज इक्वल टू आपका हो जाएगा sixty five by two that is equal to thirty two point five, आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ना? I think समझ में आ गया होगा, ज़्यादा कुछ समझाने के लिए तो है नहीं इसमें। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है कि chords AB and CD of a circle intersect at point P inside the circle. AB is equal to 10 centimeter, AP is equal to 4, PC is equal to 5. Then what is the length of CD? कल भी हम लोग ऐसा क्वेश्चन किए थे, इसलिए जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए ज्योमेट्री में भी बहुत इजी इजी क्वेश्चन आता है, आपको बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, प्रैक्टिस होना चाहिए। बार बार आप रिवाइज करेंगे आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। एग्जामिनर भी कहीं और से नहीं लाता है क्वेश्चन, ठीक है। तो हो गया क्या ये, देखिए ये आपका रहा सर्कल, इसमें दो कॉर्ड दे रखा है जो कि सर्कल के अंदर में इंटरसेक्ट कर रहा है, point P inside the circle, ठीक है। ये डाउट होता है कि इनसाइड या आउटसाइड कैसे, तो ये इनसाइड दे रखा है और आउटसाइड होगा तो वो बोल देगा कि आउटसाइड द सर्कल। ये सी डी है, ये पॉइंट पी है। इसके बाद हमको क्या दे रखा है कि ए बी दस दे रखा है और ए पी चार दे रखा है, तो ए पी अगर चार है तो बी पी हमारा क्या हो जाएगा, दस माइनस चार यानी कि छः सेंटीमीटर। इसका पी सी हमको दे रखा है कि पाँच सेंटीमीटर है, तो हमको सी डी का लेंथ अगर बताना है तो हम इसको एक्स मान लेते हैं, ठीक है। तो आपका क्या होता है कि A P into B P is equal to आपका होता है C P into D P. बस आप लगा दीजिए six into four is equal to five into x, x is equal to आपका हो जाएगा ट्वेंटी फोर बाई फाइव यानी कि फोर पॉइंट एट। तो आपको सी डी का लेंथ बताना है, ये पूरा लेंथ बताना है, यानी कि फाइव प्लस फोर पॉइंट एट आपका हो जाएगा नाइन पॉइंट एट, यानी कि आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन हमारा फिर से बहुत इजी क्वेश्चन है। Triangle A B C is similar to triangle R Q P, A B C is to P Q R आपका देखा है four is to nine, A B का लेंथ क्या होगा आपको बताना है। पाँच सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए। ऐसा क्वेश्चन हम लोग स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन कर लेते हैं, क्या दिक्कत है इसमें। A B C by R Q P is equal to यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा टू बाई नाइन, क्योंकि ऊपर में हमारा ए बी सी है, नीचे में पी क्यू आर है, तो बस सिंपली हम टू बाई थ्री हो गया ये। ए बी का लेंथ हमको बताना है, ए बी के करस्पॉन्डिंग हमारा आर क्यू, तो आर क्यू का हमारा क्या याद रखा है, आर क्यू ट्वेल्व है, थ्री का वैल्यू ट्वेल्व है, यहाँ पे ट्वेल्व होगा, थ्री का वैल्यू ट्वेल्व है, तो टू का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा, एक का चार, टू का एट, यानी कि हमारा option one eight centimetre correct हो जाएगा। ठीक है, ये सब जल्दी जल्दी करते चलते हैं हम लोग, क्योंकि आज पच्चीस क्वेश्चन है। अगला दे रखा है आपका कि in triangle A B C P is a point on B C, B P is to P C आपका दे रखा है three is to four, Q आपका बी पी का मिड पॉइंट है, तो A B Q is to A B C क्या होगा आपको बताना है। बहुत जल्दी सॉल्व होना चाहिए, ये देखते ही मैं बोल सकता हूँ इसका कि थ्री इज टू फोर्टीन आपका ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कैसे होगा आप लोग जल्दी से सॉल्व कीजिए इसको। चलिए देखते हैं इसको। यह है आपका ट्रायंगल एबीसी, इसमें पी पॉइंट है, ये थ्री इज टू फोर जा रहा है, यहाँ से आपका क्यू आया जो इसका मिड पॉइंट है, यानी कि ये थ्री बाई टू और ये भी थ्री बाई टू, तो इसी का तो हमको एरिया बताना है, यानी कि three by two divided by three plus four seven, यानी कि आपका कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर्टीन, तो आपका ऑप्शन वन यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है कि in a circle of radius thirteen centimetre a chord is at a distance of five centimetre, यानी कि सर्कल का रेडियस है तेरह सेंटीमीटर, कॉर्ड है आपका फाइव सेंटीमीटर का, तो आपको बताना है, सॉरी कॉर्ड आपके फाइव सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है सेंटर से, तो आपको बताना है कि कॉर्ड का लेंथ क्या होगा। देखिए फिर से आपका एग्जामिनर जो है वो स्टैंडर्ड फॉर्म में ही दिया है क्वेश्चन, जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए, पाँच सेकंड का क्वेश्चन है, एकदम हलवा क्वेश्चन। ठीक है, हो गया होगा अभी तक। ये है हमारा सर्कल, ये है इसका सेंटर, सेंटर से ये रेडियस है थर्टीन सेंटीमीटर का और कॉर्ड के बीच का डिस्टेंस जो है ये पाँच सेंटीमीटर। तो आपको भी पता होगा कि बारह, पाँच और तेरह का ट्रिपलेट फॉर्म बनता है, यानी कि ये हो गया क्या हमारा 13। और एक और बात आपको पता हो कि जब सेंटर से हम लोग कॉर्ड पे परपेंडिकुलर डालते हैं तो वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करता है दो पार्ट में, तो आपको कॉर्ड का लेंथ बताना है, आप 12 पे क्लिक नहीं करेंगे, ये कॉर्ड का आधा ही है आपका 12, ठीक है। तो ये 12 प्लस ये 12 यानी कि आपका कितना हो जाएगा टोटल 24 सेंटीमीटर, आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया ना। चलिए बहुत आसान क्वेश्चन था, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि in a circle with centre O, इसको ध्यान देंगे आप लोग, बहुत आसान क्वेश्चन है ये, लेकिन थोड़ा सा इसको ध्यान देंगे, नया टाइप है आपके सामने में। In a circle with centre O an arc A B C subtends an angle of 132 degree at the centre of the circle, यानी कि एक आर्क ए बी सी है वो 132 डिग्री का सेंटर पे एंगल बना रहा है। फिर आपका कॉर्ड ए बी जो है उसको प्रोड्यूस करके ले गए हैं पॉइंट पी तक, तो एंगल सी पी भी क्या होगा आपको बताना है। देखिए इजी क्वेश्चन है लेकिन नया क्वेश्चन है, इसलिए आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, जल्दी से सॉल्व कीजिए, 10 सेकंड का टाइम है आपके पास, क्योंकि उससे ज़्यादा का क्वेश्चन ही है नहीं। हो गया क्या? देखिए फिगर देखिए इसका, ये है आपका छोटा सा सर्कल, इसमें कॉर्ड है हमारा ए बी सी, ये सर्कल पे एंगल बनाता है 132 डिग्री का, ये आपका 132 डिग्री। इसके बाद आपका बोलता है कि कॉर्ड ए बी को प्रोड्यूस करके ले गए पॉइंट पी तक, ठीक है, ये पॉइंट पी तक आ गया। तो इसके बाद एंगल सी पी भी क्या होगा, यानी कि ये वाला एंगल क्या होगा आपको बताना है, ठीक है। जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। तो हो गया होगा आप लोगों का। तो इसमें देखें हम लोग, तो ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट है। आप एक बात बताइए, इसको आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं? देखिए इसको अगर हम लोग यहाँ पे लाते हैं तो ये एंगल क्या हो जाएगा आपका, मान लीजिए कि ये कोई क्यू पॉइंट है, तो एंगल क्यू आपका क्या हो जाएगा, इसका आधा यानी कि 66 डिग्री, ठीक है। और ये अगर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना रहा है तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में आमने सामने का एंगल क्या होता है, 180 माइनस थीटा। अगर ये थीटा है तो ये आपका 180 माइनस थीटा। और अगर ये स्ट्रेट लाइन है तो ये, अगर ये मान लीजिए कि 180 माइनस थीटा है तो ये वाला आपका क्या होता है, 180 माइनस 180 माइनस थीटा। देखिए मान लीजिए कि अगर ये अल्फा बना रहा है, ये वाला अगर अल्फा है तो ये वाला एंगल क्या हो जाता है आपका, ये वाला एंगल क्या होता है 180 माइनस अल्फा, तो 180 माइनस 180 माइनस थीटा आपका क्या हो जाएगा, 180 से 180 कैंसिल, थीटा, और थीटा हमारा क्या है 66 डिग्री, यानी कि ये वाला एंगल हमारा आ जाएगा 66 डिग्री। तो आपको बस ध्यान क्या देना है वो देखिए, आपको ध्यान ये देना है, एक सेकेंड, ये वाला जो एंगल आता है ना वही इसका एक्सटीरियर एंगल आता है। ये हम लोग साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के प्रॉपर्टी में पहले ही देख चुके हैं कि मान लीजिए कि ये सर्कल है, ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना रहा है, तो ये एंगल और ये एंगल तो क्या हो जाता है, सप्लीमेंट्री एंगल होता है, और इसका एक्सटीरियर एंगल जो होता है वो इस एंगल के बराबर होता है। तो वही तो है ये आपका जो ये एंगल है वही इसका ये एक्सटीरियर एंगल है। तो अगर ये 132 है तो इसका आधा ये यहाँ पे बनाएगा कितना, 66, और यही आपका एक्सटीरियर एंगल हो जाएगा 66 डिग्री, यानी कि आपका हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना? नहीं समझ में आया हो तो आगे ऐसा और क्वेश्चन आएगा उसमें समझ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला फिर से आपका रिपीटेड क्वेश्चन है कि एक सर्कल है, उसका रेडियस 13 है जो कि 12 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे है सर्कल से, तो आपको बताना है कि कॉर्ड का लेंथ क्या होगा। बहुत आसान क्वेश्चन है, 2 सेकंड में सॉल्व हो, हो गया होगा ये। इसके लिए तो पेन भी नहीं उठाने का जरूरत है। 13 का अगर रेडियस है, 12 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे जा रहा है, यानी कि कॉर्ड हो गया हमारा 5, सॉरी कॉर्ड का हाफ हो गया हमारा 5, तो कॉर्ड हो गया हो जाएगा हमारा 10 सेंटीमीटर का। जिनको नहीं समझ में आया देखिए, ये सर्कल है, ये इसका रेडियस है 13, यहाँ से ये कॉर्ड ड्रॉ किए हैं और ये कितने डिस्टेंस पे है, ये है आपका 12 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे। तो जैसे ही ये 12 हुआ, ये 13 हुआ, ये हो जाएगा आपका 5, और ये भी आपका अगर 5 है तो ये 5, यानी कि 5 प्लस 5 आपका हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर से आपका रिपीटेड क्वेश्चन है। एबीसी में पी आपका mid point, sorry P point है बीसी पे, BP is to PC आपका four is to three, Q है आपका बीपी का मिड पॉइंट, तो A B Q is to A B C का एरिया क्या होगा, ठीक है। एबीसी और एसीबी इसके एरिया का रेशियो क्या होगा आपको बताना है। आपको देखते ही पता चल गया होगा कि ये होगा आपका टू इज टू सेवन, यानी कि ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए क्या हम लोग, ये है आपका ट्रायंगल एबीसी, इसमें पी पॉइंट है तो ये है 4 और ये है 3। इसके बाद आपका बीपी का मिड पॉइंट है आपका क्यू, तो मिड पॉइंट का मतलब दो पार्ट में इसको डिवाइड कर देगा 2 2। अगर इसको हम लोग यहाँ पे ला रहे हैं तो इसका एरिया कितना हो जाएगा आपका 2 divided by total area 4 plus 3 यानी कि सेवन, टू is to seven आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक, समझ में आ गया ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो ये उसी टाइप का क्वेश्चन है, अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा होगा तो यहाँ समझ लीजिए। सर्कल है, इसका सेंटर ओ है, आर्क ए बी सी सेंटर पे 140 डिग्री बना रहा है यहाँ पे, और कॉर्ड ए बी को प्रोड्यूस करके ले गए पॉइंट पी तक, तो एंगल सी पी भी क्या होगा आपको बताना है। ठीक है, यहाँ पे एंगल आपका कितना है 140 डिग्री, तो जिसको वो समझ में आया होगा अभी तक हो गया होगा उसका। यह है आपका सर्कल, ये कॉर्ड है आपका ए बी सी, ये सेंटर पे एंगल बना रहा है 140 डिग्री का। बस ये 100 अगर 40 डिग्री है तो ये सरकमफ्रेंस पे कितना बनाएगा, इसका आधा यानी कि 70 डिग्री। और बीपीसी के लिए, सॉरी सीपी, सीबीपी के लिए ये क्या है, एक्सटीरियर एंगल है। ये एंगल इसके लिए, इस एंगल के लिए ये एक्सटीरियर एंगल है, यानी कि इसके बराबर ही हो जाएगा 70 डिग्री। आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया ना। देखिए आप लोग ऐसे ही सिंपली क्वेश्चन पढ़ के इसका आधा नहीं मार देंगे, <laughs> बहुत लोगों के दिमाग में आ रहा हो, एक बार इसका ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि एग्जामिनर जो है ना वो कभी-कभी थोड़ा सा ट्विस्ट कर देता है, तो इसलिए इतना ज़्यादा वो नहीं होना है, एग्जाम में इमोशनल नहीं होना है। अगला क्वेश्चन फिर से आपका रिपीटेड है, इसको स्किप करते हैं। फिर से आपका वही है, 17 है, 15 है, जल्दी से इसको सॉल्व कीजिए। हम्म, हो गया होगा। देखिए ये आपका सर्कल है, इसमें ये आपका रेडियस है 17 सेंटीमीटर। यहाँ से आपको एक कॉर्ड ड्रॉ किए हैं, तो आपका दे रखा है कि chord is at a distance of 15 centimetre, यानी कि ये हमारा 15 है। तो आपको भी पता होगा कि 8, 15 और 17 का ट्रिपलेट बनता है, यानी कि ये आपका कितना हो गया 8, और ये अगर आधा डिवाइड कर देता है, मतलब कि दो पार्ट में डिवाइड करता है, तो आपका कॉर्ड कितना हो जाएगा 8 into two that is equal to 16 centimetre. आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया ना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फिर से वही है, उसको स्किप करते हैं। हाँ देखिए इस टाइप का दो ही हुआ है, इसलिए ये भी एक और कर लीजिए। देखिए आपको लग रहा होगा इसमें कि हाँ सिंपली हर जगह आधा हो जा रहा है, हाँ सही भी है, बिल्कुल हर जगह आधा ही हो रहा है, लेकिन आप एक बार ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि हो सकता है कि एग्जामिनर यहाँ पे सीपीबी की जगह कुछ और पूछ दे, तो वहाँ पे कंफ्यूज हो जाए, हो जाएंगे ना आप लोग। तो आप सिंपली वो उसको टिक करके नहीं आगे बढ़ेंगे, क्योंकि ऑप्शन भी एग्जामिनर वैसा ही देगा कि आप उसको गल, उसमें गलती करें, तो इसलिए एक बार डायग्राम बना लेने में कोई दिक्कत नहीं है। ये है हमारा सर्कल, ये एबीसी, ये एंगल कितना बना रहा है, यहाँ पे एंगल बना रहा है 136 डिग्री का। हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है कि सीपीबी क्या होगा, यानी कि ये वाला एंगल क्या होगा आपको बताना है। देखिए ये यहाँ पे कितना बनाएगा 68 डिग्री, ठीक, तो यही आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे 68 डिग्री, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अब इसमें देखने वाली बात क्या है कि आप एक बात गौर कीजिए, आपका ये टीसीएस का पिछले साल का 2018 CGL का क्वेश्चन है। हर एक क्वेश्चन CGL 2018 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, ये खुद से बनाया हुआ नहीं है, ये जो CGL ने पूछा है वो क्वेश्चन है। तो आप देखिए ये 3-4 टाइप है, इससे कितना ज़्यादा क्वेश्चन आया है। तो जो भी आप प्रैक्टिस करके जा रहे हैं ना, ये एग्जाम में आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट करने जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए तैयार रहिए इसके लिए। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, आप लोग खुद से कर लेंगे, पीडीएफ से आप लोग खुद से कर लेंगे इसको। ये भी आपका वही है, ये भी आपका मिड पॉइंट वाला है, है जो आज हम लोग कर रहे थे, वही ये क्वेश्चन है। तो ये तो आपको सिंपली दिख गया होगा, टू इज टू फिफ्टीन हो जाएगा यहाँ से। कैसे? ए बी सी, इसमें आपका B P is to P C दे रखा है फोर इज टू एलेवन। इसमें हमारा क्या दे रखा है कि क्यू जो है ये बी पी का मिड पॉइंट है, यानी कि ये टू हो जाएगा, ये टू हो जाएगा। तो ट्रायंगल ए बी क्यू, इसका एरिया कितना two, triangle A B C four plus eleven fifteen, यानी कि टू इज टू फिफ्टीन हमारा ऑप्शन वन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फिर से वही आपका हो गया, तो वन हंड्रेड टेन है, हमको एंगल सी बी पी पूछा, यानी कि सी बी पी पूछा, यानी कि वही हमारा हो जाएगा ये वाला, ये वाला एंगल। तो बस इसका एक, एक सौ दस का आधा पचपन डिग्री हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये आपका वही आ गया रिपीटेड क्वेश्चन, जल्दी से इसको सॉल्व कर लीजिए। रेडियस सेवनटीन है, chord is at a distance of eight centimetre, तो कॉर्ड का लेंथ क्या होगा आपको बताना है। तो आपको भी पता है कि आठ, पंद्रह और सत्रह का ट्रिपलेट बनता है, तो अगर कॉर्ड का आधा लेंथ पंद्रह दे रखा है तो कॉर्ड कितना हो जाएगा, फिफ्टीन इंटू टू यानी कि थर्टी सेंटीमीटर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि P A and P B are tangents to a circle, यानी कि दो टेंजेंट है एक सर्कल का, पी ए और P B, with centre O, यानी कि सेंटर ओ दे रखा है, from a P outside the circle, यानी कि पी पॉइंट से, ठीक है। And A and B are points on the circle, यानी कि ए और बी सर्कल पे आपका दो पॉइंट है। एंगल ए पी पी आपका दे रखा है फोर्टी डिग्री, तो एंगल ओ ए बी क्या होगा आपको बताना है। बहुत आसान क्वेश्चन है, बताया हुआ क्वेश्चन है, जल्दी से सॉल्व कीजिए इसको। हो गया क्या? चलिए देखिए हम लोग इसको। तो ये है हमारा सर्कल, इस पे दो टेंजेंट दे रखा है हमको, ये पी पॉइंट से ए है, ये बी है। मान लीजिए कि ये हमारा सेंटर है, सेंटर ओ दे रखा है। इसके बाद हमको क्या बोला है कि एंगल ए पी बी जो है ये फोर्टी डिग्री है, यानी कि ये वाला एंगल हमारा फोर्टी डिग्री है। तो आपको मैंने क्या बताया था कि अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल आपका हो जाता है वन हंड्रेड एटी माइनस थीटा। क्यों? क्योंकि ये आपका परपेंडिकुलर जाता है, ये रेडियस से टेंजेंट परपेंडिकुलर जाता है, तो इसलिए अगर ये थीटा है तो ये आपका वन हंड्रेड एटी माइनस थीटा हो जाएगा। बस तो लगा दीजिए ये प्रॉपर्टी।
अगर ये आपका 40 डिग्री है तो ये आपका कितना हो जाएगा 140 डिग्री। आपको बताना क्या है, आपको एंगल ओ ए बी का वैल्यू बताना है कि यानी कि आपको ये वाला एंगल क्या होगा बताना है। तो आप एक बात बताइए, ये आपका क्या है रेडियस, ये आपका क्या है रेडियस, यानी कि ये आपका आइसोसेलेस ट्रायंगल बना रहा है, तो जो ये एंगल होगा वही आपका ये वाला एंगल हो जाएगा। तो एक ट्रायंगल में पूरे एंगल का सम होता है 180 डिग्री, यहाँ पे आपका 140 डिग्री ले चुका है तो बचा कितना 40 डिग्री, तो क्या हो जाएगा ये 40 बाई टू यानी कि आपका 20 डिग्री, ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना, ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये हम लोग सेकंड या थर्ड लेक्चर में किए थे। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका दे रखा है कि in triangle ABC angle A is equal to 50 degree, its in its sides A B and A C are produced to point D and E. If the bisectors of angle CBD and BC meets at point O, then angle BOC will be equal to. Lallu question है बिल्कुल, जल्दी से सॉल्व कीजिए। कुछ नहीं है आपका, ये एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर का आपको फॉर्मूला लगाना है, आपका हो जाएगा। ये एंगल ए आपका 50 दे रखा है, अभी तक हो गया होगा। तो आपका एक्सटीरियर एंगल बाइसेक्टर का फॉर्मूला क्या होता है आपका, 90 minus A by two is equal to theta हो जाता है। आपका ए कितना है, ए है 50 डिग्री, तो 90 माइनस फिफ्टी बाई टू यानी कि 25, ये आपका कितना हो जाएगा 65 डिग्री, ऑप्शन 1 करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया ना, इसमें कुछ खास तो फिगर विगर बनाने का जरूरत है नहीं। चलिए, तो आज का आपका लास्ट क्वेश्चन है कि if the radius of circumcircle of an equilateral triangle is 8 centimetre then the measure of radius of its incircle is. ठीक है, यानी कि आपको इक्विलेटरल ट्रायंगल है, उसका सरकम सर्कल का जो रेडियस है वो 8 सेंटीमीटर है, तो आपका अगर इन सर्कल बनाते हैं तो उसका रेडियस क्या होगा आपको बताना है। सरकम सर्कल का मतलब होता है कि वो ट्रायंगल के बाहर में सर्कल बनेगा, और इन सर्कल का मतलब होता है कि ट्रायंगल के अंदर में सर्कल बनेगा। आसान क्वेश्चन है, ये भी हो जाना चाहिए। देखिए क्या हम लोग इसको, तो ये है हमारा सर्कल, इसमें हमारा ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। ठीक है, इसके बाद आपका एक दे रखा है इन सर्कल। ठीक है, ये हमारा इन सर्कल हो गया। इसके बाद हमको क्या दे रखा है कि जो सरकम सर्कल, सर्कल है उसका रेडियस जो है ये 8 सेंटीमीटर है। ठीक है, 8 सेंटीमीटर है। तो आपको एक और प्रॉपर्टी पता होगा कि जो सरकम सर्कल होता है वो ट्रायंगल में टू इज टू वन के रेशियो में जाता है। ट्रायंगल का जो एल्टीट्यूड आता है वो टू इज टू वन के रेशियो में, यानी कि अगर ये 2 रेशियो है तो ये आपका कितना हो जाएगा, ये आपका वन रेशियो हो जाएगा, ठीक है। हम लोग तो देखे हैं ना, ये टू इज टू वन के रेशियो में जाता है। तो टू का वैल्यू कितना दे रखा है हमको, आठ, टू का वैल्यू हमको दे रखा है आठ, तो यही तो आपका रेडियस है इन इन सर्कल का, यही तो आपका रेडियस है ना, ये सेंटर है और यहाँ से ये आपका रेडियस है। तो वन का वैल्यू क्या हो जाएगा आपका, वन का वैल्यू हो जाएगा आपका फोर, यानी कि आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। समझ में आया ना आपको। देखिए जब ये इसका बात कीजिएगा सरकम सर्कल का, तो ये टू इज टू वन में इसको काटता है, तो टू का वैल्यू आपका दे रखा है एट सेंटीमीटर, तो आपका वन ही तो इसका रेडियस है, तो वन का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका फोर सेंटीमीटर, यानी कि हमारा ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं पे आपका CGL 18 का क्वेश्चन सर पूरा खत्म होता है, ठीक है। तो कल से हम लोग CHSL का क्वेश्चन करेंगे और आई होप आप लोग को CGL 18 और CGL 19 टोटल समझ में आया होगा। आपको कहीं भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं वो। और जिन्होंने भी पहले दो लेक्चर के बाद छोड़ दिया होगा उनका बहुत लॉस होने जा रहा है, क्योंकि उस टाइम तक तो आपके टफ क्वेश्चन ही थे। पहले दो क्लास में हमने सिर्फ टफ क्वेश्चन किए थे और वो क्वेश्चन किए थे जो रिपीट नहीं होते हैं, लेकिन उसके बाद पिछले तीन क्लास में हमने सिर्फ रिपीटेड क्वेश्चन किए हैं। आज और कल में आपने देखा होगा कितना ज़्यादा क्वेश्चन का रिपीटेशन हुआ है। तो ये इजी क्वेश्चन थे और बहुत ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चन थे, तो इसलिए ये ऐसे क्वेश्चन थे जिनको आप किसी भी हालत में छोड़ नहीं सकते हैं, इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप जमे रहिए, अच्छे से हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और आई होप आप एग्जाम में जब जाएंगे सब कुछ करने के बाद तो आपका 25 में मिनिमम 22 प्लस आए ही आए, ठीक है। और ये आपका आएगा भी, अगर आप पूरा प्रैक्टिस करते हैं तो ये आपका होगा भी, ठीक है। तो आपका क्या स्कोर हुआ है आज, क्योंकि इजी इजी क्वेश्चन था तो मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आपका 25 में मिनिमम 25 तो होना ही चाहिए आज का, ठीक। एक भी आपका स्कोर आज कम नहीं होना चाहिए। तो चलिए कल एक नए सेशन के साथ मिलते हैं CHSL के साथ। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.